Raveena Tandon Bollywood की उन अभिनेत्रियों में से एक हैं जो अपने बेबाक बयानों के लिए जानी जाती हैं। वो सोशल मीडिया पर भी खूब एक्टिव रहती है और निडर होकर अपनी राय रखती है। हाल ही में रवीना ने अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर कुछ खुलासा किया। किसी के लिए यकीन कर पाना मुश्किल होगा जो उन्होंने बताया। एक्ट्रेस ने सोशल मीडिया पर अपनी एक कहानी बयां की और बताया कि वो भी इस शारीरिक शोषण का शिकार हो चुकी हैं। जी हाँ, इस खुलासे के बाद अभिनेत्री के फैंस हैरान रह गए। दरअसल Raveena Tandon मेट्रो के लिए काटे जा रहे जंगल के विरोध में है। वो नहीं चाहती कि मेट्रो तीन कार शेड बनाने के लिए हरे जंगल को काटा जाए। इसी बात को आधार बनाते हुए एक शख्स ने Raveena Tandon से सवाल किया। उस शख्स ने बीते कुछ समय पहले एक शख्स ने सोशल मीडिया पर मुंबई की लोकल ट्रेन का एक वीडियो शेयर किया था। इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि ट्रेन यात्रियों से भरी हुई है और कुछ लोग इसके गेट पर भी लटके हैं। ट्रेन स्पीड में चल रही थी, तभी एक लड़का चलती ट्रेन से गिर जाता है। वीडियो शेयर करते हुए शख्स ने Raveena Tandon से सवाल किया, नमस्ते Raveena Tandon, मेट्रो का विरोध करने के लिए आपने आखिरी बार इस तरह का सफर कब किया था? तुम लोग बेशर्म हो। इस शख्स के ट्वीट का Raveena Tandon ने जवाब दिया, 1991 तक मैंने ऐसे ही सफर किया है। एक लड़की होने की वजह से आपकी तरह अज्ञात ट्रोल ने मेरा शारीरिक शोषण भी किया है। काम शुरू करने से पहले मैंने सक्सेस देखी और पहली बार कार खरीदी। नागपुर के हो, आपका शहर हरा भरा है, किसी के सक्सेस या इनकम से जलो मत। Raveena Tandon ने आगे लिखा, किशोरावस्था में बसों में यात्रा की, छेड़छाड़ भी हुई, वो सब कुछ हुआ जिससे ज़्यादातर महिलाएं गुजरती हैं। इसके बाद साल 1992 में मैंने पहली बार कार ले ली।